कि अपैले में 1998 lasts 1999 में हुआ थ़ था by Rochester bao तो उन्हों Since RD Solid का तो अन्ने मनें आज से करीब बीक साल पहले की बात च्फान में तो तब तब तो उन्हों निकाल दिया पूरे थारड निकाल दिया दो पार्ट में दो पार्ट में अपरेशन किया हफते हफते बाद फिर उसके बाद रेडियेशन वगरा दिया तो ये इलाज चला बीस साल पहले फिर उसके बाद फालो पे रहे और दो या ग्यारा में रिपीट हो गया कि 2011 में रिपिट होगा हां जी ग्याराव साल बात है और मल्टीपल था ये ये मैं बोले वह भी ही सी कोई आप सुन लीजी तो मल्टीपल हो गया फिर क्या किए मल्टीपल था तो मैं टेश्ट करा अकराता रहा लेंग सुचब कि ऐसी ये तो बार बार आता रहए गा पिर मैंन प्राइनम करने का सोचा और इनका टीवी में ही देख देखके शुरुआत की फिर कुछ थोड़ा बहुत बेसिक सीखा मैंने और यह अधा बढ़ाया पहले में पांच मिन नहीं कर पाता था बैठी नहीं पाता था मानी नहीं करता था पता भी नहीं था जानकार भी जैसे से करता गया फिलिंग भी आती गई और फिर मैंने दो-दो-धाइड़े गिंटे किया और दिली से भी बहार चला गया दिली से बहार जाके खेतों में बैठके यही सीजन था उन दिनों तीन महिने लगवग मैंने दबा कि अपने खेते क्या नें बुबी जी कि कोठड़ा एंस बना देते तो सबस्भां में का ना कोठरा करे कर सुबष श्लमा पर हाँ ऑसा कि कुलूस ल्हाइं का झा जा थे सुर मध हीरा यह जाइक आफिन वह ही श्मार्चह करें कि वह रहा है कि और थोड़ी थोड़ी चीज़ें नुकसान करते हैं, पॉलिशन और मिलेगा, तो फिर कितनी दिन में गांटे खतम कर ली, लग वक्षे से आज महीने में चेंज आ गए, रिपोर्ट ही चेंज आ गए, रिपोर्ट ही चेंज हो गए, डोक्टर ने पूछा नहीं क्या करता है हाँ, फिर उन्हें आपस में डिसकर्स कर रहे थे, सीनियर जूनियर से कह रहे थे कि इनका तो हमने अभी तक कोई ट्रीटमेंट किया नहीं, तो ये कैसे चेंज आ गए रिपोर्ट, तो मैंने धीरे से कहा, मैंने का मैं प्रानायम करता हूँ, कैसे कैसे पास्विबल है, कैस पास्विबल हो सकता है, इनके और टेस्ट कराए जाएं, तो टेस्ट कराए उसमें भी कोई खास चेंज नहीं दिखा, रिपोर्ट अच्छी रही, तो उसके बाद फिर हम मैं फॉलो पे हूँ, साल दो साल में मैं डोक्टर से मिलने जाता हूँ, साल दो साल में डोक्टर से म और जो गांटें गांठें उनको निकालेंगे निकालेंगे तो एक जिगे से निकालेंगे पूरे सरीळ में फैल जाता है फिरी उसका क्या करें बीड़ बढ़ गया हर तरुसे अच्छा रहा अब किसी तरह का ऐसा कोई कम्लेंट नहीं है मुझे झाल झाल